मुहर्रम आज पूरे देश में धार्मिक आस्था और श्रद्धा के साथ मनाया जा रहा है। यह दिन पैगंबर मोहम्मद के नवासे हज़रत इमाम हुसैन और उनके साथियों के बलिदान दिवस को चिन्हित करता है, जिन्होंने करबला में सत्य, धर्म और न्याय को कायम रखने के लिए अपना बलिदान दिया। मुहर्रम के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी हज़रत इमाम हुसैन द्वारा दिए गए बलिदान को याद किया। एक ट्वीट में प्रधानमंत्री ने कहा कि हज़रत इमाम हुसैन का साहस और न्याय तथा मानव की मर्यादा के आदर्शों के प्रति उनकी वचनबद्धता उल्लेखनीय है। इधर छत्तीसगढ़ में भी मुस्लिम समाज ने मुहर्रम का पर्व मनाया। इस अवसर पर भिलाई में ताजियों के साथ जुलूस निकाला गया। करीब 25 अखाड़ा व ताजिया कमेटियों के साथ निकाले गए जुलूस में बड़ी तादाद में मुस्लिम समाज के लोगों ने हिस्सा लेकर शुहदा ए करबला के प्रति अपनी अकीदत पेश की। विभिन्न धर्म समुदाय के लोगों ने भी इस जुलूस में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। वहीं मस्जिदों में भी आज दोपहर की नमाज के बाद यौम अशूरा की विशेष दुआ पढ़ी गई। भिलाई जामा मस्जिद के इमाम हाफिज मंजूर हसन ने नमाजियों को अशूरा की दुआई पढ़ाई। इस दौरान उन्होंने बताया कि करबला में इमाम हुसैन की शहादत सच्चाई की राह पर चलने के साथ ही एकता और भाईचारे का भी पैगाम देती है।
इस्लाम को एक उरूजियत मिली और हज़रत इमाम हुसैन की शहादत हुई हक़ के लिए। उन्होंने तमाम आलम इस्लाम के लोगों को, तमाम दुनिया के लोगों को ये पैगाम दिया कि अमन और शांति के साथ रहो और अमन और शांति को फैलाओ और शांति के साथ ना रहो, क्योंकि अमन एक और सुकून वाली जो ज़िंदगी है वो सबके लिए एक बड़ी मोहब्बत और खुशगवार ज़िंदगी होती है। लिहाजा हक़ के साथ जियो और इंसानियत के साथ इंसान बन के रहो। इन ज़रा सी भी आप जो है दुनिया में अगर ऊंच नीच देखते हैं तो लोगों को समझाते हुए और अपने साथ भाईचारगी के साथ ज़िंदगी गुजारने की।
गौरतलब है कि पैगंबर हज़रत मोहम्मद के नवासे इमाम हुसैन आज ही के दिन धर्म की रक्षा के लिए अपने परिवार और अन्य साथियों के साथ शहीद हुए थे, जिनकी याद में यह पर्व मनाया जाता है।